दोस्तों, आज की इस वीडियो को बात करने वाले हैं Melbourne Stars versus Hurricane Hobart के बीच में होने वाले आज के पहले बीबीएल मैच के बारे में। एक एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊंगा। इस मैच आपको जीएल में कैसे रोटेशन करने होंगे, कौन सी टीम में मैच जीत सकती है, स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिसके दम को आप इजीली इस मैच के अंदर जीएल वन करने में मदद कर पाओगे। उसके अलावा कौन सा प्लेयर आपको इस मैच में प्लेइंग इलेवन में नजर आने वाला है, क्योंकि होबर्ट हरिकेन की टीम इस सीजन का पहला मैच खेल रही है, कौन कौन से बड़े प्लेयर्स नहीं खेलने वाले, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का, तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो, जिस भी टीम से मैं खुद पैसे लगाऊंगा तो फिर आपको हमारे टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे टेलीग्राम सर का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ लिंक देखने को मिल जाएगा। आप भी वहां से ज्वाइन करके हमारी फाइनल टीम का फायदा उठा सकते हो। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम में मैच जीत सकती है। देखो, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं मेलबर्न स्टार की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन आखिरी सीजन्स के अगर हिसाब से देखा जाए तो होबर्ट हरिकेन की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एज कम्पेयर तो मेलबर्न स्टार के पास। मेलबर्न स्टार की टीम के पास बॉलर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन बल्लेबाजी बहुत ज़्यादा ही कमज़ोर है। यही रीज़न है कि बल्लेबाजों की वजह से मुझे लगता नहीं है कि टीम में मैच जीत पाएगी। वहीं होबर्ट हरिकेन के पास बल्लेबाजी जो है ना, आठवें नंबर तक आपको पूरा पूरा बल्लेबाज आसिफ अली के तौर पे नजर आएगा, यानी कि बहुत लंबी बल्लेबाजी के लाइनअप है। और बॉलिंग से भी आपको काफ़ी अच्छे अच्छे तीन चार बॉलर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि शादाब खान हो गया, नाथन एलिस हो गया, रिले मेरिडिथ हो गया। तो काफ़ी अच्छी टीम आपको होबर्ट हरिकेन की नजर आ रही है। सबसे पहले मैकडरमोट आखिरी सीजन का one of the top scorer player था, जिसका एवरेज आपको 43 के करीब का देखने को मिला हुआ आखिरी सीजन के अंदर, और इस टीम के खिलाफ भी एवरेज आपको 44 के करीब का इसका देखने को मिला हुआ है। बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करेगा, एक दो मैच में चलने वाला प्लेयर नहीं है, हर मैच में चलने वाला प्लेयर है। बीबीएल ने इसका एकदम से मतलब समय ही बदल दिया, दो मैच लगातार सेंचुरी एक सीजन में बीबीएल के मारा हुआ है, तो काफ़ी शानदार प्लेयर है, हर मैच आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, जरूर ले, लेकर के चलने वाला हूँ। जो क्लार्क की बात करो, हर बॉल पे छक्के चौके मारने वाला प्लेयर है। ज़्यादातर मैचेस में अभी फ्लॉपी जा रहा है। आखिरी सीजन अच्छा गया था बीबीएल का, लेकिन ये सीजन में ज़्यादातर मैचेस में फ्लॉपी जा रहे हैं। दस मैच खेलेगा तो छः मैच में मिनिमम फ्लॉप होगा ही होगा। टी टेन अबू धाबी में भी फ्लॉप गया, हंड्रेड मैच की सीरीज में भी फ्लॉप गया, कहीं पर भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस करके आया नहीं है। बल्लेबाज में ओपनिंग करेगा, आप चाहो तो लेकर के चल सकते हो। आगे बात करेंगे उससे पहले देखो, मुझे लगता है होबर्ट हरिकेन की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। आखिरी के जो ग्यारह मैच सामने सामने इन दोनों टीमों ने खेल रखे हैं, वहाँ पे आपने देखा हुआ है छः मैच मेलबर्न स्टार की टीम जीत करके आ रही है, पाँच मैच होबर्ट हरिकेन की टीम मैच जीत करके आ रही है। बाकी मैं आपको कहूँ, अगर होबर्ट हरिकेन की टीम बल्लेबाजी थोड़ी भी अच्छी कर गई ना, क्योंकि सामने की टीम के पास बॉलर्स बहुत शानदार है, थोड़ी भी अच्छी बल्लेबाजी कर गए तो ईजिली यहाँ पे जीतते हुए आपको नजर आ जाएंगे, क्योंकि इस समय मेलबर्न स्टार के पास कोई बहुत शानदार बल्लेबाज देखने को नहीं मिलेगा। वहीं अगर बात करें इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में तो ये जो मैच आपको देखने को मिलने वाला है, यहाँ पे आपको आखिरी के पाँच मैचेस में करीब करीब लो स्कोरिंग गेम ही देखने को मिला हुआ है। जितने भी वर्ल्ड कप के मैचेस हुए ऑस्ट्रेलिया के इस स्टेडियम के ऊपर, जितने भी आपने देखा यहाँ पे इससे पहले मैचेस हुए, सब में आप 120 से लेकर के 150 के बीच में ही रन बन पाए हैं। लेकिन जब भी आप बीबीएल की बात करोगे तो यहाँ पे हाई स्कोरिंग गेम के लिए मैदान बनाया जाता है, स्टेडियम को बल्लेबाजों के अनुकूल बनाया जाता है ताकि छक्के चौके पड़े और लोगों को देखने में मजा आए। तो ये चीज़ को फोकस करना, ये बीबीएल है। यहाँ पे आपको करीब करीब देखने को मिल सकता है कि 150 के करीब का एवरेज स्कोर, जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी 150 के करीब का स्कोर बना सकती है। मेलबर्न स्टार की टीम अगर पहले बल्लेबाजी करिए 140 रन, होबर्ट हरिकेन की टीम अगर पहले बल्लेबाजी करिए तो 160 रन के करीब बन सकते हैं। बात करें एक एक प्लेयर के एनालिसिस पर तो मैथ्यू वेड बल्लेबाज में तीसरे पे आएगा। अगर ये ओपनिंग करता ना, अगर ये ऐसा ओपनर खेलता तो मैं अभी तो मैं ऐसा क्या वीसी इसको लेकर के चलता, लेकिन अभी फ़िलहाल के मेरे को ज़्यादा इसके ऊपर रिस्क लेने का मन नहीं है क्योंकि बल्लेबाज में तीसरे पे आएगा और सामने जो है ना एडम जाम्पा जैसा बॉलर आपको देखने को मिलेगा, तो मुझे लग नहीं रहा कि मैथ्यू वेड उतना ज़्यादा चल पाएगा। वहीं बात करें बल्लेबाजी ऑप्शन है, देखो आ, जो जो बर्न अभी फिलहाल के लिए इस मैच में खेलेगा नहीं। सी जेवल बल्लेबाजी क्रम काफ़ी नीचे है पाँचवें नंबर पे। एच कार्टराइट बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे नजर आएगा सिक्स नंबर पे। टी यहाँ से फ्रेशर फ्रेशर रोजर जो कि नया प्लेयर ओपनर प्लेयर है। एन लार्किन जो कि बल्लेबाजी में तीसरे नंबर पे अगर आएगा ना तो परफॉर्मेंस अच्छा करके देगा, लेकिन आखिरी मैच है फोर पे आया हुआ है। टीम डेविड जो कि हर बॉल पे छक्के चौके मारने वाला प्लेयर है, हाल ही में तीतन अबू धाबी में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया। उससे पहले आपने देखा ऑस्ट्रेलिया के लिए वर्ल्ड कप मैचेस में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया। एज अ फिनिशर खेलता है, बहुत ज़्यादा छक्के चौके मारने में महारत हासिल है, तो काफ़ी ज़रूरी प्लेयर रहेगा। प्लस सामने की टीम के पास अगर लेफ्ट हैंडर बल्लेबाजी कर रहे होंगे तो वहाँ पे आपको स्पिन बॉलिंग ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा, दो ओवर के करीब बॉलिंग भी करके दे सकता है। तो फिलहाल के लिहाज से देखो सी कैलावे आसिफ अली बल्लेबाज में आठवें नंबर करीब नजर आएगा, इतना नीचे आएगा, यही रीज़न है कि इसको लेकर के चलने का कोई मतलब नहीं है। जॉक राउली I am right जो बर्न कोई खेलने नहीं वाला। सी कैलावे अगर खेलेगा तभी इसका बल्लेबाजी क्रम काफ़ी नीचे रहेगा, सिक्स सेवन नंबर करीब, तो इसको भी लेकर के चलने का कोई मतलब नहीं है, आप लेकर के चल सकते हो। यहाँ से एन लार्किन हो गया, टी रोजर हो गया, एच कार्टराइट होगा, ये तीन में से आपको किसी दो प्लेयर को लेकर के चलना है। मैं अब यहाँ से कार्टराइट और यहाँ से लार्किन को लेकर के चलने वाला हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है होबर्ट हरिकेन की टीम मैच जीतने वाली है, तो पहला विकेट जल्दी गिरते हुए आपको नजर आ सकता है। बात करें अपने बल्लेबाजी ऑलराउंडिंग ऑप्शन डी आर सी साउथ, बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, एंकर का रोल करता है, आ, मतलब सामने वाले प्लेयर को रन्स मारने का पूरे पूरा फोकस करने वाला है और बॉलिंग से भी आपको दो से तीन ओवर बॉलिंग करके दे सकता है। आखिरी सीजन में कई बार बॉलिंग कर रखा है, यानी कि बल्लेबाज में भी ओपनिंग करेगा, बॉलिंग भी कर सकता है, तो कहीं ना कहीं आपके लिए इस मैच के लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के लिए नंबर वन चॉइस बन जाएगा।
और जिस तरीके का होबार्ट हरिकेन का प्लेयर है ना, हर मैच आपको रन्स बना करके दे सकता है। आखिरी सीजन का one of the best player में से एक आपको देखने को मिला था। शादाब खान के बारे में किसी को भी कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है। चार ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है, प्लस बल्लेबाजी में भी कई बार इसको ऊपर भेज के पाँचवें नंबर पर भेज दिया जाएगा, वरना मैक्सिमम टाइम बल्लेबाजी क्रम आपको सिक्स नंबर पर नजर आएगा। ये एक जो मैं आपको टीम बना के दिखा रहा हूँ ना, ये एक इनिशियल टीम है जो कि टॉस होने से पहले की टीम है। आपको अपनी तरफ से बस एक ही काम करना है, अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो, आपको आप हमारे टेलीग्राम से को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे टेलीग्राम से का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। ये एक हमारी इनिशियल टीम है, अभी प्लेइंग इलेवन के बारे में मालूम नहीं है। टॉस होगा, लाइनअप आएगा, उसके बाद बहुत सारे चेंजेस होंगे। तो उसके बाद कुबेरा का डीओ पिक, स्पोतेसी का पॉप पिक, उसके बाद नॉर्मल फैंटेसी के ग्यारह प्लेयर्स के साथ टीम कैप वीसी, सभी चीज़ों के साथ जो भी फाइनल टीम होगी वो मैं अपने टेलीग्राम सर को इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। आपको करना कुछ भी नहीं है, टेलीग्राम सर को ज्वाइन हो जाना जरूरी है, आसान भी है, फ्री भी है। जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक के ऊपर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स से भी ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको सबसे ऊपर पिन किया हुआ लिंक देखने को मिल जाएगा। इस ब्लू लिंक के ऊपर क्लिक करके अभी अभी ज्वाइन हो सकते हो। आगे आने वाले मैचेस मान लो जिसकी वीडियोस नहीं भी बना पाऊंगा उसकी भी टीम आपको यहाँ पे मिल जाएगी। वहीं बात करें अपने बचे हुए प्लेयर्स के, यहाँ से बी वेबस्टर आखिरी मैच से भले ही चार ओवर बॉलिंग पूरा किया हुआ है, लेकिन एक चीज़ को ऊपर ध्यान रखना कि मार्कस स्टोइनिस मार्कस स्टोइनिस कभी भी बॉलिंग कर सकता है। आखिरी मैच इसलिए नहीं किया, थोड़ा सा इंजरी का प्रॉब्लम था इसलिए आखिरी मैच से बॉलिंग नहीं किया। बाकी अगर ये बॉलिंग करते हैं वापस आ गया तो we B Webster का मिनिमम दो ओवर तो कम होगा ही होगा। यानी कि आखिरी सीजन में स्टोइनिस ने बहुत सारी बॉल कर रखा, वर्ल्ड कप में भी बहुत अच्छी बॉलिंग करके आया हुआ है। तो अगर ये बॉलिंग करेगा तो दो से तीन ओवर बॉलिंग करेगा और उस कंडीशन में बी वेबस्टर आपको एक या फिर दो ओवर ही बॉलिंग करते हुए नजर आने वाला है। तो मैं स्टोइनिस को लेकर के चलूँगा, वेबस्टर को अभी फिलहाल के लिए लेकर के नहीं चलने वाला। ग्लेन मैक्सवेल खेलेगा नहीं, हिंकलिफ्स खेलेगा नहीं, फ़हीम अशरफ मुझे नहीं लगता खेलेगा, एम ओवन खेलने नहीं वाला, जिमी निशामा का खेलेगा तो बल्लेबाज में सिक्स नंबर पर आएगा बल्लेबाजी में। और रिसेंटली मैचेस में न्यूजीलैंड के लिए कहीं पर भी फॉर्म में नजर नहीं आया, ना ही वर्ल्ड कप में, ना ही उससे पहले जो सीरीज़ हुआ इंडिया के खिलाफ, हर जगह फ्लॉप गया है। और बॉलिंग भी इस समय कोई ज़्यादा अच्छा करके दे नहीं पड़ा, तो फिलहाल के लिए इस पर रिस्क लेने का कोई मतलब नहीं है। बात करें बॉलिंग ऑप्शन है, नंबर वन प्लेयर एडम जापा जो कि स्टार्स की टीम को से कप्तानी कर रहा है, चार ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। ट्रेंट बोल्ट बॉलिंग से ओपने तक करेगा, दो ओवर शुरू में, दो ओवर आखिरी में, कई बार शुरू में ही तीन ओवर कर लेता है। नाथन कुल्टर-नाइल आखिरी के उसमें बॉलिंग करेगा, जैसे कि बीसवां ओवर अठारहवां ओवर, जरूरी बॉलर रहेगा। आखिरी मैच से उन्हें बहुत तारीफ किया था, एक बार फिर से लेकर के चलने वाला हूँ। अगर स्टार्स की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, अगर मेलबर्न की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो ये तीनों बॉलर्स को लेकर के चलना जरूरी है। लेकिन अगर मेलबर्न की टीम सेकंड बॉलिंग कर रही है और आपको लग रहा है कि मेलबर्न की टीम ये मैच हारने वाली है, तो आपको इन दोनों में से मिनिमम किसी एक को तो मिस करके चलना ही चलना है। भले ही नाम बड़ा है, रिकॉर्ड बड़ा है, लेकिन अगर सेकंड बॉलिंग चल रही होगी तो दोनों से कोई एक ज़रूर फ्लॉप होगा और हो सके तो दोनों फ्लॉप हो जाए, क्योंकि सामने की टीम के मैच जीतने के चांसेस ज़्यादा है।
अभी मैं ट्रेंट बोल्ट को मिस करके चलने वाला हूँ क्योंकि शुरू में ही ज़्यादा ओवर फेंक देगा। वहाँ पे डी आर सी सौद और देखने को मिलेंगे और उसके साथ मैकदरमोट जैसा प्लेयर देखने को मिलेगा, तो मुझे नहीं लगता ज़्यादा विकेट मिलेगा। रिले मैरिडिथ और नाथन एलिस दोनों आपके लिए ज़रूरी प्लेयर्स रहेंगे। यही दोनों आपको बॉलिंग से ओपनिंग तक भी करेंगे और बॉलिंग से आखिरी के उसमें भी बॉलिंग करेंगे, तो ज़रूरी प्लेयर रहेंगे। पी दुली जो कि एक स्पिनर बॉलर है, अगर ये खेलेगा तो चार ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि ज़्यादा मौका है नहीं कि खिलाया जाएगा। बाकी अगर खिलाया जाएगा तो आपके लिए कोई इतना अच्छा ऑप्शन भी नहीं रहेगा। ल्यूक वुड विकेट देगा बॉलर बिल्कुल भी नहीं है, मैक्सिमम टाइम इकोनॉमिकल बॉलर रहता है, मैक्सिमम एक ही विकेट मिलता है, तो इसको लेकर के चलने नहीं वाला। डब्ल्यू ए पार्कर और जे पेरिस में से कोई एक ही खेलेगा, जो भी खेलेगा आपको चार ओवर बॉलिंग पूरा करते हुए नजर आ जाएगा। मुझे लगता है जे पेरिस को खिलाया जाना चाहिए, डब्ल्यू पार्कर काफ़ी नया प्लेयर है, जे पेरिस को मौका मिलेगा, चार ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, बाकी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। सी त्रिमेन को भी खिलाया जा सकता है, बाकी मुझे लगता नहीं है कि इसको खिलाया जाएगा। बाकी अगर बात करें अपने क्या सी के बारे में, जो कि एक स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत ज़रूरी है। मैं भी टीम में कप्तानी वाइस कप्तानी किसको दूंगा उससे पहले देखो, मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इस मैच के अंदर इलेवन चैलेंजर्स पे लगाने वाला हूँ। रीज़न यहाँ पर आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज़्यादा आपको लो एंड फीस इलेवन चैलेंजर्स पे ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कहने पे बस एक बार आपने हज़ार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे। सिर्फ और सिर्फ पैंतीस फीस के रुपये दस हज़ार रुपये लगाओगे ना तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ पैंतीस फीस के रुपये। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट के बीच बोनस के भी पैसों का यूज़ करने मिलेगा। इलेवन चैलेंजर्स ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जाओ अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजर्स पे लगाने वाला हूँ। मैं अभी तो मैं कैप लेकर के चलने वाला हूँ डी आर सी साउथ को, अब इसी लेकर के चलने वाला हूँ मार्कस स्टोइनिस को। बाकी मेरा मन कह रहा है कि शादाब खान आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा, उसका मैकदरमोट आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा। आप चाहो तो यहाँ से लेकर के चल सकते हो मैथ्यू वेद को, बॉलिंग ऑप्शन आप लेकर के चल सकते हो बोल्ट को, ट्रेंट बोल्ट को। उसके बाद आप यहाँ से ऑलराउंडिंग ऑप्शन बी वेबस्टर को लेकर के चल सकते हो। अगर स्टोइनिस एक बार फिर से बॉलिंग ना करे तो बी वेबस्टर एक बार फिर से चार ओवर बॉलिंग पूरा करते हुए आपको नजर आ जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने के तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो, जिस भी टीम से आप खुद पैसे लगाऊंगा तो फिर आपको हमारे टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे टेलीग्राम चैनल चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन किया हुआ ब्लू लिंक को देखने को मिल जाएगा। उस ब्लू लिंक के ऊपर क्लिक करके आप अभी के अभी हमारे टेलीग्राम सर को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो।